दोस्तों अभी F T M coin Fantom coin की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 2.8 USDT चल रही है। अच्छा खासा मूवमेंट इसकी प्राइस में देखने को मिला है। प्रीवियसली डंप के बाद से इसकी प्राइस में दो दिनों के अंदर अभी एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला और कल से अभी तक इसकी प्राइस में ऑलमोस्ट हमें 40% का एक अच्छा खासा पंप देखने को मिला है। तो इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे और आपने इसमें एंट्री ली है 2.5 से अंडर, इसमें एंट्री ली है 2.3 2.4 USDT वाले एरिया पर, तो कौन से एरियाज़ है जो आपके लिए टारगेट्स हो सकते हैं, कौन से एरियाज़ है जहाँ तक आपको होल्ड रखना है as a trader short term और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से, किन एरियाज़ पर आपको नज़रें बनाए रखनी है। और अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं, एंट्री मिस कर दी है, मार्केट पंप हो गया है और आपने एंट्री मिस कर दी है, तो आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स बताएंगे। सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX ऐप डाउनलोड करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथेरियम as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। अभी इसकी प्राइस 2.8 USDT चल रही है, 2.86 वाला एरिया इसने टच किया और लगातार अप ट्रेंड इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है। ना तो सेल आउट ज़्यादा हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। देखें यहाँ पर 2.3 या 2.18, 2.16, 2.1 वाले एरिया इसने जो डाउन ट्रेंड था उसमें टच किया, अच्छा खासा रिट्रेसमेंट था। प्रीवियसली 3.1 वाला एरिया टच किया था, वहाँ से अच्छा खासा रिट्रेसमेंट था, ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट से ज़्यादा का एक अच्छा खासा करेक्शन, अच्छा खासा डंप था। और अंडर 2.5 से अंडर जिन लोगों ने एंट्री ली उनकी ऑलमोस्ट सेफ एंट्री है, क्योंकि Bitcoin जहां 40 USDT 40,000 से नीचे चला गया वहां तक भी इसने अच्छा खासा मेंटेन किया अपना एक जो सपोर्ट एरिया है टू USDT का राउंड में एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया है, टू से लेके 2.1 ये वाला एरिया इसको अच्छा खासा सपोर्ट एरिया है। और प्रीवियसली इसने 3-4 बार इसको होल्ड किया, यहाँ पर इसने होल्ड किया इस एरिया को, उसके बाद यहाँ पर एक जो डंप था वहाँ पर होल्ड किया, और अभी प्रीवियसली जो Bitcoin ने 42 वाला एरिया टच किया था वहाँ पर भी इसने इसको आ, वहाँ पर थोड़ा सा रिट्रेसमेंट ज़्यादा हो गया था, वहाँ पर तो 1.1 वाला एरिया टच किया था, और जो नी, इससे नीचे वाला जो एरिया है 1.2 वाला एरिया जो सपोर्ट एरिया वहाँ तक इसकी प्राइस चली गई थी, यहाँ ब्रेक हुआ था। लेकिन उसके बाद से जो पंप था वहाँ पर प्रीवियसली इसको होल्ड किया इसने, और अभी भी इस एरिया से वापस से हमें बाउंस बैक देखने को मिला इसकी प्राइस में। तो इस कॉइन ने बहुत बार प्रीवियसली भी बहुत लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है एज अ ट्रेडर, और शॉर्ट टर्म में भी अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है, जहां पर आप हर बार जो लोग सेल कर देते हैं वो हर बार पछताते हैं। बहुत लोग इसको, बहुत लोगों ने कल भी इसको सेल कर दिया होगा कि 15% का मुनाफा दे रहा है, 10% का मुनाफा दे रहा है। इस कॉइन में आपको मिनिमम से मिनिमम हर बार इस कॉइन ने 3 से 4 दिन अगर आपने जब पंप होता है 10% 15%, अगर 3-4 दिन आपने होल्ड किया है उस टाइम, तो इसने ऑलमोस्ट 30% से ज़्यादा का मुनाफा, 40% 50% तक का मुनाफा हर बार दे के गया है। और इस बार भी अगर आप देखें तो यहाँ पर 2.1 वाले एरिया से उठा है ये, 2.2 वाले एरिया या फिर 2.3 वाले एरिया से भी हम देखें तो यहाँ पर भी आपको 25% से ज़्यादा का मुनाफा देखने को मिल रहा होगा। और ये अच्छा खासा मुनाफा है इस डंप मार्केट में, यहाँ पर बीटीसी अच्छा खासा डगमगाया हुआ है। एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस एरिया 2.5 यूएसडीटी के अराउंड में देखने को मिल रहा है। 2.5 यूएसडीटी से ऊपर अगर डेली क्लोजिंग होती है तो ये वाला एरिया एज अ सपोर्ट भी ये मेंटेन करके रखेगा। आज की जो डेली क्लोजिंग हुई वो 2.5 से ऊपर देखने को मिली और आज की वापस से जो कैंडल बन रही है 2.5 से ऊपर मेंटेन करता है और इससे ऊपर 2-3 दिन भी स्टेबल रहता है, तो ये वाला एरिया ये सपोर्ट होल्ड करेगा। Bitcoin अपना जो 42 वाला एरिया सपोर्ट मेंटेन करके रखे रखता है अगर, क्योंकि 42 पर उसको नॉर्मल सपोर्ट है, 40,000 पर ऑलमोस्ट अच्छा खासा सपोर्ट है, तो वो वाला एरिया होल्ड करता है, तो ये भी अच्छा खासा अपना ये वाला एरिया होल्ड करेगा। और जिन लोगों ने भी एंट्री ली है वो अभी रुके, यहाँ पर जो इसका प्रीवियस हाई है 3.1 तक का वेट करें, या फिर ऑल टाइम हाई 3.48 भी ये ब्रेक करके नया हाई भी बना सकता है। अगर बीटीसी में थोड़ा सा मूवमेंट 45 वाला भी मूवमेंट हुआ या फिर स्टेबल भी रहा तो भी आपको आने वाले 5 से 6 दिनों के अंदर इसकी प्राइस 3.5 यूएसडीटी या उससे ज़्यादा भी देखने को मिल सकती है। अगर बीटीसी यहाँ पर 43, 44, 45 वाले एरिया पर स्टेबल रहा, अच्छा थोड़ा बहुत मूवमेंट रहा, तो ये वाला एरिया ये टच करता आपको दिख सकता है। तो आपको शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे एज अ ट्रेडर भी थोड़ा सा होल्ड रखना है, चाहे तो कम से कम 50% अमाउंट जो है अगर आपको प्रॉफिट हो रहा 50% अमाउंट सेल कर दें, बाकी रखिए, वेट करिए, अच्छा खासा आपको प्रॉफिट होगा। बाकी आप यहाँ पर खुद के रिस्क के हिसाब से या फिर जिस टाइप से आप ट्रेड करते हैं उस हिसाब से आप चीज़ों को देखिए, सेल करें या फिर जो भी है। यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते। यहाँ पर अगर जो लोग एंट्री लेना चाहते हैं वो अगर बीटीसी डगमगाता है, थोड़ा 42 से नीचे आता है, 41, 40 वाले एरिया तक आता है, तो हो सकता है इसकी प्राइस वापस से 2.5 से नीचे देखने को मिल सकती है। तो जो लोग एंट्री लेना चाहते हैं वो 2.5 से नीचे इसमें एंट्री ले सकते हैं। 2.5 से नीचे आता है, 2.4 पर एक एंट्री लें, एक्यूमुलेट करें 2.3 तक, 2.2 तक, जहाँ तक इसकी प्राइस आती है वहाँ 2-3 पार्ट में एक्यूमुलेट करके वापस से फिर बाउंस बैक आपको देखने को मिल सकता है। तो 2.5 से अंडर आप इसमें एंट्री ले सकते हैं जिन लोगों ने एंट्री मिस कर दी। बाकी बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं। लॉन्ग टर्म के परस्पेक्टिव से देख रहे हैं आप इस कॉइन को तो ऑलमोस्ट इसकी प्राइस आपको 10 टू 15 20 यूएसडीटी भी आने वाले 5-6 महीने के अंदर ही देखने को मिल सकती है, अच्छा खासा मुनाफा देके जाएगी। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.